नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हमने पिछली video में देखा कि plot porches करते वक्त हमें किन डॉक्यूमेंट्स का ध्यान रखना है, तो इस video में हम देखेंगे कि plot porches करते वक्त हमें कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान में रखनी है और कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण है। तो इसीलिए video को पूरा ज़रूर देखें। video के अंत में एक बोनस टिप मैं आपको बताऊंगा जिससे कि 100% आपको डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और video अगर आपको अच्छी लगती हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो हमारा सबसे पहला और महत्वपूर्ण पॉइंट है वो है लोकेशन। आप जब plot लेने वाले हो तो आपके नज़दीक अगर bus stop, school, college, hospital ऐसी चीज़ें अगर हो तो ये आपके plot के लिए एडवांटेज होता है। अगर आपका plot ज़्यादा शोर शराबा या फिर प्रदूषण वाले इलाके में हो तो ये plot के लिए एक डिसएडवांटेज हो जाता है। उसके बाद में आपके plot से जुड़ने वाले रास्ते बड़े होने चाहिए। आपके plot के आसपास का इंफ्रास्ट्रक्चर देख लीजिए। अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर आपके plot की वैल्यू डेफिनेटली बढ़ाता है। अब plot दो चीज़ों के लिए लोग परचेस करते हैं। एक तो वो plot परचेस करते हैं इन्वेस्टमेंट के तौर पे और दूसरे जगह पे वो plot परचेस करते हैं अपना घर बनवाने के लिए, और एग्रीकल्चर plot वो लेते हैं एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए। ये बेसिक टाइप होते हैं plot परचेस करने वालों के। उसके बाद में आपको जो है एम्यूनिटी की तरफ ध्यान देना है। plot की जगह पे अच्छा खासा वाटर सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी और सीवेज सिस्टम, इनकी क्या स्थिति है ये आप सेलर के पास से जान लीजिए। और लेआउट में कितना ओपन स्पेस है, कितना एम्यूनिटी स्पेस है, इसकी जानकारी आप सेलर, सेलर के पास से ले लीजिए, क्योंकि मकान बनवाते वक्त और मकान बनवाने के बाद आपको इनकी ज़रूरत पड़ेगी। अगला पॉइंट है हमारा, वो है plot प्राइस। आप plot जिस किसी जगह पर ले रहे हो वहाँ पर ज़मीन के क्या रेट चल रहे हैं, इसकी जानकारी आप खुद से थोड़ी रिसर्च करके कर लीजिए। सिर्फ एजेंट बता रहा है या फिर plot का मालिक बता रहा है, उस कीमत पर आप plot फाइनल मत कीजिए। और हाँ, plot प्राइस निगोशिएशन कीजिए, इससे आपका ज़रूर फायदा होगा। अब आपको plot lete samay kin bato ka dhyan रखना है, जैसे कि आपको आपके plot की सतह ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। इससे आपके plot पर जब आप मकान बनाएंगे तो आपको फाउंडेशन में ज़्यादा खर्च आएगा। हाँ, थोड़ा बहुत स्लोप है तो ये अलग बात है, पर बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे सतह नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में हम आते हैं plot की शेप की तरफ। plot का शेप स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर हो तो ये आपके निर्माण के लिए अच्छा होता है। ट्रायंगुलर शेप या फिर ऑड शेप में अगर आपका plot है तो ये आपके लिए जब भी आप मकान बनवाएंगे थोड़ी दिक्कतें आपको आ सकती है। अगर ऐसे plot में अगर आपको निर्माण कार्य करना है, अगर थोड़ा बहुत पीछे के तरफ कुछ इरफ है तो ये बात अलग है, पर अगर आपका plot, परंतु ये बात आपको ध्यान रखनी है कि बहुत ज़्यादा ट्रायंगुलर शेप या फिर किसी अदर शेप में जिसकी कि बहुत टेढ़े मेढ़े plot को लेने की गलती मत कीजिए। उसके बाद में आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि plot के ऊपर बड़े बिजली के तार नहीं होने चाहिए। ऐसे plot आपको सस्ते में मिलते हैं, पर इसका प्रॉब्लम हो जाता है अगर बड़ी लाइन है plot में से बाजू को निकालना बहुत ज़्यादा बड़ी बात हो जाती है। उसके बाद में आपके plot के आसपास डंपिंग ग्राउंड या फिर शोर शराबा या फिर कोई प्रदूषण फैलाने वाली फैक्ट्री नहीं होनी चाहिए। और एक महत्वपूर्ण बात, अगर आप plot इन्वेस्टमेंट के तौर पे भी ले रहे हैं या फिर मकान बनवाने के लिए, तो आपको एक बात ध्यान में रखनी है, आपका plot या तो ईस्ट फेस या फिर नॉर्थ फेस होना चाहिए, क्योंकि ऐसे plot वास्तुशास्त्र के हिसाब से क्लियर बैठते हैं और ऐसे plot सेल करने में आपको आसानी होती है और ऐसे plot की डेफिनेटली वैल्यू इससे बढ़ जाती है। उसके बाद में आप अगर आपके plot ले रहे हैं तो किसी रियल इस्टेट एक्सपर्ट की सलाह ज़रूर लीजिए, जिससे कि आपको plot लेने में आसानी हो सकी। plot लेकर अगर आप मकान बनवाने वाले हो तो आपको मकान बनवाने का खर्च और plot का प्राइस, इन दोनों को ध्यान में रखते हुए आपको plot परचेस करना है। बहुत से बार ये होता है कि आप plot परचेस कर लेते हैं पर बाद में आपको मकान बनवाने के लिए आपके पास पैसा नहीं बचता। और सबसे आखिर में बात, दो बोनस टिप मैं आखिर में आपको देना चाहूँगा, वो ये है कि जब भी आप plot सेलर से परचेस कर रहे हैं तो उनके पास से जो कोई भी आपका लेआउट होगा वो लेआउट आप एक्चुअल plot पर जाके वहाँ पर जो मेजरमेंट है वो plot के लेआउट के तरह ही वहाँ पर मिल रहे कि नहीं, इसकी श्योरिटी कर लीजिए। वहाँ पर जाकर कंफर्म कर लीजिए कि उसी तरह से उसके मेजरमेंट आ रहे हैं। वो हालांकि वो मेजरमेंट मीटर में होंगे, तो आपको ये देखना है कि आपका पूर्व पश्चिम या फिर दक्षिण उत्तर जो है आपका plot का साइज क्या है, इसके बारे में आपको सेलर से एक बार कंफर्म कर लेना है, उसी के बाद ही आपको plot परचेस करना है। बाद में सरदर्दी करने से ये बहुत अच्छी बात हो जाएगी कि आप पहले से ही उसके पास से जाकर चेक कर लेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा। और आखिर में जो बोनस टिप मैं आपको देना चाहूँगा, जब भी आप plot ले रहे हैं तो उसको एक कंपाउंड वॉल ज़रूर कर लीजिए। इससे आपका फ़ायदा यह होगा कि आपके plot में होने वाले अतिक्रमण से आप बच सकते हो और plot में कम से कम एक दो महीने बाद आपको चक्कर मारना है, जिससे कि plot पर अगर कोई एंकरेजमेंट होने पर आपको पता चल जाएगा। plot पे जब भी आप कंपाउंड वॉल करते हैं तो आपके बाउंड्रीज फिक्स हो जाते हैं और ऐसे वक्त में अतिक्रमण होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। पर यह भी नहीं कि अगर आपने कंपाउंड वॉल कर लिया और आप कभी plot पर गए ही नहीं, तो ऐसा आपको नहीं करना है। आपको plot पर भी एक दो चक्कर मारते रहने हैं, जिससे कि आपको वहाँ की पोजीशन का पता चलता रहेगा। तो दोस्तों ये थे कुछ पॉइंट जो कि आपको plot चुनाव करते वक्त आपकी डेफिनेटली ज़रूर मदद करेंगे। अगर आपके इसके रिलेटेड कोई डाउट्स हो या फिर कोई सजेशंस हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। plot परचेस करते वक्त किन डॉक्यूमेंट्स का आपको ध्यान रखना है इसके बारे में अगर आप वीडियो चाहते हैं तो इस आई बटन में उसकी लिंक दी गई होगी, तो जाकर वो वीडियो आप ज़रूर देख सकते हैं। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।